हेलो दोस्तों, हिंदी की बिंदी चैनल में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी के लिए हिंदी की उपभाषाएँ एवं बोलियाँ कौन-कौन सी है, उनका वर्गीकरण किस प्रकार से हुआ है, उनका क्षेत्र किस कहाँ तक है, इन सभी के बारे में मैं आपको बताने वाली हूँ, ठीक है। तो देखिए, हिंदी भाषा में सबसे पहले मैं बता दूँ कि अभी जो हमारा टॉपिक चल रहा है वो है हिंदी भाषा का विकास, और इसके ऊपर मैंने आप सभी को काफ़ी सारे वीडियोस जो है बना के दी दिए हैं और उन सारे वीडियोस के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी या फिर मेरे चैनल पे जाके आप उन वीडियोस को विज़िट कर सकते हैं। और ये जो आपका सिलेबस है उसके अंतर्गत ये सारी ही चीज़ें आपको दी गई है, यानी कि जो हिंदी की उपभाषा और बोलियों के बारे में जो आपको पढ़ना है, तो चाहे आप UPHESC की तैयारी कर रहे हो, RPSC की तैयारी कर रहे हो या फिर mppsc की, तीनों ही सिलेबस में आपका ये टॉपिक दिया गया है, ठीक है। तो बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक हम कह सकते हैं कि तीनों ही टॉपिक में आपके ये चीज़ें दी गई है। तो अब बात करें हिंदी की उपभाषाएं, तो कितनी ही उपभाषाएं हैं? तो हिंदी की पांच उपभाषा है और बोलियां कितनी हैं? तो अठारह बोलियां हैं, जिनका हम विस्तृत वर्णन अभी पढ़ेंगे। तो जब बात यहाँ बोली की हो रही है और उसके अलावा अगर बात करें तो बोली के अलावा हम किसकी बात कर रहे हैं? उपभाषा की। तो ये होती क्या है? तो बोली क्या है? एक छोटे से क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषा बोली कहलाती है, यानी कि एक सीमित क्षेत्र कह सकते हैं। एक छोटे से क्षेत्र में जब कोई भाषा बोली जाती है तो वो बोली कहलाती है। बोली में साहित्यिक रचना जो है वो नहीं होती है, यानी वो सिर्फ एक बोलचाल के लिए ही प्रयोग में आती है, उसमें आपको साहित्यिक रचनाएं नहीं मिलेगी। अगला जो परिभाषा है वो है उपभाषा, ठीक है। ये तो आपने बोली के बारे में पढ़ा। अब बात करते हैं उपभाषा क्या है। तो अगर किसी बोली में साहित्य रचना होने लगती है और उस क्षेत्र का विकास हो जाता है तो वह बोली ना रहकर उपभाषा बन जाती है। यानी कि अगर बात की जाए कि अगर कोई भी बोली है, किसी भी क्षेत्र विशेष में अगर कोई बोली बोली जाती है और उसी में साहित्यिक रचनाएं होने लगे और सिर्फ होने ही ना लगे, उनका विकास भी हो जाए उन रचनाओं का, तो वो बोली बोली ना रहकर वो उपभाषा में बदल जाती है, उसका रूप जो है वो उपभाषा हो जाता है, ठीक है। अब इसके बाद हम बात करें तो वो है भाषा। अब भाषा क्या होती है, ठीक है। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, उसके बाद जो टॉपिक आता है वो है भाषा। तो भाषा क्या होती है? तो साहित्यकार जब उस भाषा को अपने साहित्य के द्वारा परिनिष्ठित सर्वमान्य रूप प्रदान कर देते हैं। तो जब कोई भाषा को साहित्यकार जब रूप प्रदान करेंगे, यानी साहित्य में रचनाएँ रचेंगे तो वो उपभाषा हो जाएगी। लेकिन वो परिनिष्ठित हो जाती है और साहित्यिक रूप में जब वो मतलब साहित्यकार प्रयोग करता है और वो परिनिष्ठित होकर सर्वमान्य हो जाती है, लोगों के द्वारा उसको मान्यता प्राप्त हो जाती है और उसका क्षेत्र भी अधिक विस्तृत हो जाता है तो वह भाषा कहलाने लगती है। एक भाषा के अंतर्गत कई उपभाषाएँ होती है तथा एक उपभाषा के अंतर्गत कई बोलियाँ होती है। तो यहाँ तक आपने इनकी परिभाषाएँ जान ली। अब बात करते हैं हिंदी की उपभाषा कौन सी है। तो जैसे कि मैंने बताया हिंदी की कितनी उपभाषाएँ हैं, तो हिंदी की पांच उपभाषाएँ हैं, ये तो आपने ज्ञात कर लिया। अब वो कौन-कौन सी उपभाषाएँ हैं, तो पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, राजस्थानी, बिहारी और पहाड़ी। इनका नाम भी याद रख लीजिए क्योंकि परीक्षा में इस पर प्रश्न आता ही है, ठीक है। ये हो गया। अब बात करते हैं, ये हमारी हो गई उपभाषाएं। तो अब बोलियां कौन सी है, तो हिंदी की जो बोलियों की बात हो रही है तो भाई हिंदी में कितनी बोलियां हैं, तो टोटल कुल अठारह बोलियां आती है जो कि इस प्रकार है। तो पहली जो शुरुआत हुई तो वो किससे हुई है, पश्चिमी हिंदी से। तो पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत कौन सी बोलियां आती है, ब्रजभाषा, कन्नौजी, कौरवी यानी कि खड़ी बोली, बुंदेली और बांगड़ू यानी कि हरियाणवी। तो ये सारी जो है पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आती है। फिर बात करें अगर पूर्वी हिंदी के अंतर्गत कौन-कौन सी बोलियां आती है, तो इसके अंतर्गत अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी आती है। इसके बाद राजस्थानी, जिसके अंतर्गत मेवाती, मालवी, मारवाड़ी यानी कि मेवाड़ी, जयपुरी, हड़ौती, ढूंढानी। तो ये सारी उपभाषाएं जो, जो है राजस्थानी के अंतर्गत ये सारी बोलियां आती है। अब बात करें बिहारी उपभाषा की, तो इसके अंतर्गत मैथिली, मगही और भोजपुरी आती है। फिर पहाड़ी की तो कुमाऊनी, गढ़वाली और नेपाली जो है पहाड़ी उपभाषा के अंतर्गत आ रही थी। तो अब बारी बारी से हम एक एक टॉपिक पढ़ते चले जाएंगे। तो यहाँ पे क्या है, सबसे पहला ब्रज भाषा, जो किसके अंतर्गत आती है, पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आती है। तो पश्चिमी हिंदी की यह बोली ब्रज क्षेत्र में, अब ब्रज भाषा है तो वो कहाँ उसका क्षेत्र विशेष है, ब्रज क्षेत्र में बोली जाती है। और इसके ज़िले की बात करें कौन कौन से ज़िलों में ये भाषा प्रयोग होती है, तो आगरा, मथुरा, फिरोजाबाद, अलीगढ़, हाथरस, एटा, धौलपुर, गुड़गांव, भरतपुर, करौली, बदायूं आदि। तो इन क्षेत्रों में ये जो उप ये जो बोली है ब्रज भाषा, ये बोली जाती है। ब्रज भाषा की मूल प्रवृत्ति क्या है, तो शब्दों का औकारांत होना। उदाहरण आयो, गयो, भलो, करो, पीरो। तो इस प्रकार से शब्दों का जो है इसमें प्रयोग होता है, ठीक है।
और ब्रज भाषा की रचनाएँ तो काफ़ी प्रसिद्ध भी है। सूरदास के भ्रमर गीत की बात करें तो सूरदास जो है ब्रज भाषा के प्रसिद्ध कवि रहे हैं और इनकी रचना भ्रमर गीत काफ़ी प्रसिद्ध है। अगले जो उप बोली की बात करें वो है कन्नौजी। तो ये इसे, कुछ लोग इसे ब्रज भाषा का ही एक उपरूप मानते हैं। इसके प्रमुख ज़िले कौन से हैं? तो फर्रुखाबाद, इटावा, कन्नौज, शाहजहांपुर, हरदोई, मैनपुरी आदि। अब इसकी मूल प्रवृत्ति क्या है, इसको हम कैसे पहचानेंगे? तो शब्दों का उकारांत होना। तो इसमें भी ओकार, इसमें जो है औकारांत होता है और इसमें ओकारांत होता है, यानी कि इसमें औ की मात्रा लगती है और इसमें जो है ओ की मात्रा लगती है। आओ, गो, भलो, कारो, पीरो, इस प्रकार से शब्दों का जो है इसमें प्रयोग होता है। अगली बोली है बुंदेली, जो कि बुंदेलखंड क्षेत्र में बोली जाती है। इसके प्रमुख जिले हैं झांसी, हमीरपुर, ग्वालियर, भोपाल, सिवनी, ओरछा, सागर, नरसिंहपुर और होशंगाबाद। तो इन सभी में ये बुंदेली बोली जाती है। अगली बोली है बांगड़ू। इसे हरियाणवी भी कहती है क्योंकि यह प्रमुख रूप से हरियाणा क्षेत्र में बोली जाती है, तो इसको हम हरियाणवी भी कहते हैं। बांगर उस प्रदेश को कहते हैं जहाँ की भूमि ऊँची हो और बाढ़ में ना डूबे। तो बांगड़ू जो है, बांगड़ शब्द से जो है वो प्रयुक्त किया गया है। और बांगर क्या होता है? तो ऐसा प्रदेश जहाँ की भूमि जो है ऊँची हो और बाढ़ जब आए तो वो उसमें ना डूबे, तो बांगर, और बांगर ही वहाँ पे जो है हरियाणा क्षेत्र में जो है बोली जाती है, तो इसलिए इसको हरियाणवी भी कहते हैं। अब इसके प्रमुख ज़िले कहाँ है जहाँ पे ये बांगरू बोली जाती है? तो आगरा, मथुरा, फिरोजाबाद, अलीगढ़, हाथरस, एटा, धौलपुर, गुड़गांव, भरतपुर, करौली, बदायूं आदि। अब इसकी मूल प्रवृत्ति क्या है, इसको क्या कैसे पहचान सकते हैं? तो मूर्धन्य ध्वनियाँ ट, ठ, ड, ढ, ण की अधिकता उच्चारण में है। तो उच्चारण में इन शब्दों का, इन ध्वनियों का अधिकतम प्रयोग होता है। और यहाँ पे न के स्थान पर ण शब्द का प्रयोग होता है, जैसे कि आ, खाना हो गया, जाना हो गया, पाना हो गया, कुछ भी तो न शब्द जैसे बोलते हैं तो यहाँ क्या बोलेंगे? खाना, जाना, लेना, मतलब न शब्द जो है बोला जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे इसका उदाहरण भी देख सकते हैं, जैसे कि कौन, हम नॉर्मली क्या बोलते हैं? कौन बोलते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या बोला जाता है? कौन। पानी, पानी, राजा, राजा, भीतर, भीतर। तो इस प्रकार से जो है यहाँ शब्दों को प्रयोग किया जाता है। अगला है खड़ी बोली। अब खड़ी बोली को ही जो इसका अन्य नाम क्या है? कौरवी है। परीक्षा में इस पर प्रश्न आता है इसका अन्य नाम क्या है, तो इसका अन्य नाम कौरवी है। और ये कौन कौन से ज़िले में बोली जाती है? तो मेरठ, मेरठ, बिजनौर, मुजफ्फरनगर, सहारनपुर, मुरादाबाद, रामपुर आदि।
अब इसकी विशेषता क्या है? तो इसमें जो है नणा का प्रयोग क्रियाओं में प्रमुखता से होता है। तो क्रिया जैसे कोई भी काम करना होता है ना, क्रिया क्या होता है? काम करने को क्रिया कहते हैं। तो वहाँ पे जो भी काम हो रहा है उसमें हम अणा शब्द का प्रयोग जो है करते हैं, जैसे करना, जाना, खाना, आना। तो अणा शब्दों का प्रयोग हमें खड़ी बोली में देखने को मिलता है, जिस कौरवी जो बोली है उसमें या फिर खड़ी बोली कह लें। प्रवृत्ति व्यंजन हित की प्रवृत्ति भी इस बोली में मिलती है। बेटी, जाता, खाता, छोटा, तो इस प्रकार से टा मतलब वो डबल करके मीनिंग जो है ना ऐसे करके मतलब बोला जाता है। जाता मतलब दो शब्दों को जोड़ के जो है ऐसे प्रकार के बोला जाता है। प्रवृत्ति यानी कि बोला जाता है शब्दों को दोहराते। फिर अगली बोली है हमारी अवधी। तो अवधी किस क्षेत्र की है? वहाँ तक तो हमने पश्चिमी हिंदी के बारे में पढ़ा, अब पढ़ेंगे पूर्वी हिंदी। तो पूर्वी हिंदी की बोली है अवधी, जो अवध क्षेत्र में बोली जाती है और इस कारण इसको अवधी कहते हैं। इसके जिला क्षेत्र कौन से हैं? तो लखनऊ, उन्नाव, कानपुर, रायबरेली, सीतापुर, फैजाबाद, गोंडा, फतेहपुर, बहराइच, लखीमपुर खीरी, सुल्तानपुर, प्रतापगढ़ और बाराबंकी। और इसकी विशेषता क्या है? तो ईया प्रत्यय का प्रयोग जो है होता है। जैसे कि बिलाई मतलब बिल्ली के लिए जो है ना बिलाई शब्द या बिलैया शब्द जो है ना, ईया शब्द प्रयोग होता है। चारपाई तो चरपैया, मतलब इस प्रकार से शब्दों को यहाँ प्रयोग होता है। अगली बोली है बघेली। तो ये जो बोली है वो दक्षिण का क्षेत्र बघेलखंड कहलाता है। तो बघेलखंड क्षेत्र में बघेली बोली जाती है और इसका स्थान है रीवा, दमोह, जबलपुर, मांडला, बालाघाट आदि। अब इसकी विशेष क्या है, विशेषता क्या है? तो यह अवधी का ही एक उपरूप है। तो बघेली अवधी का एक उपरूप है, ये ध्यान में रखिएगा। अगली बोली है छत्तीसगढ़ी। तो ये छत्तीसगढ़ी राज्य इस क्षेत्र में बोली जाती है और इसके अन्य नाम क्या है? लरिया, खलोटी, खलताही। सॉरी, जो क्षेत्र की बात करें तो रायपुर, बिलासपुर, कांकेर, राजनांदगांव, खैरागढ़, रायगढ़, सुरगुजा, सरगुजा, यहाँ पे जो है ये छत्तीसगढ़ी बोली बोली जाती है। और इसकी विशेषता क्या है? तो क का उच्चारण ख के रूप में होता है। और यहाँ पे जो है ना छत्तीसगढ़ी बोली में यहाँ पे क्या होता है, क का उच्चारण ख में होता है। जैसे कि इलाका, तो इलाका को इलाका ना बोल के क्या बोला जाता है? इलाका। तो क के स्थान पे ख वर्णों का उच्चारण अधिक होता है। अगली बोली है भोजपुरी। तो भोजपुरी जो है बिहार के शाहाबाद जिले के एक कस्बे के नाम पर भोजपुर के नाम पर पड़ा है। तो शाहाबाद जिला है बिहार में, वहाँ पर एक कस्बा है भोजपुर, उसके नाम पे भोजपुरी जो बोली है वो पड़ा है। और इसी के आधार और इसका क्षेत्र क्या है? तो उत्तर प्रदेश तथा बिहार। तो ऐसा नहीं है कि भोजपुरी केवल बिहार में बोली जाती है तो ये बिहार और उत्तर प्रदेश दोनों ही में बोली जाती है। इसकी विशेषता क्या है? तो भोजपुरी में भूतकालिक क्रिया रूप प्रायः लकारांत होते हैं, जैसे आयल, गैल, भैल। तो इस प्रकार के शब्द जो है बोला जाता है। अगली बोली है मगही। ये बोली बिहार में ही बोली जाती है। मागधी से मगधी का जो मागधी भाषा हमने अभी पढ़ी तो मागधी से ही मगही का विकास हुआ है। इसके क्षेत्र कौन से हैं? तो गया, पटना, हजारीबाग, मुंगेर, पलामू, भागलपुर, रांची, सारण आदि। विशेषता क्या है? तो इस बोली में लोक साहित्य प्रबुद्ध मात्रा में उपलब्ध है। तो भोजपुरी में जो है सॉरी मगही में लोक साहित्य आपको बहुत ही ज़्यादा मिल जाएँगे। अगली बोली है मैथिली। तो ये मिथिला प्रदेश की बोली होने के कारण ही तो मिथिला प्रदेश में ये बोली बोली जाती है मैथिली, और इस कारण इसका नाम मैथिली पड़ा। और इसका एक अन्य नाम जो है वो है तिरहुतिया। इसका क्षेत्र है बिहार के चंपारण, मुजफ्फरनगर, मुंगेर, भागलपुर, दरभंगा, पूर्णिया। और इसमें भी देखिए साहित्य की बात करें तो विद्यापति की जो रचना है, विद्यापति पदावली मैथिली भाषा में है। नागार्जुन की रचना वहीं पे मैथिली भाषा में आपको मिल जाएगी। पत्रहीन नग्न गाछ जो है उन पर उनको साहित्य अकादमी भी मिला हो तो मैथिली में भी आपको रचनाएँ मिल जाती है। अगली बोली है मारवाड़ी। तो यह राजस्थानी हिंदी की बोली है जो मारवाड़ क्षेत्र में बोली जाने के कारण मारवाड़ी कहलाती है। तो इसका क्षेत्र क्या है? मारवाड़ी। और ये राजस्थानी हिंदी के अंतर्गत आ गई। इसका क्षेत्र है जोधपुर, किशनगढ़, मेवाड़, जैसलमेर, बीकानेर, शेखावटी, सिरोही और बीकानेरी। तो ये सब इसके क्षेत्र है। अब अगली बोली है मेवाती। तो मेव लोगों की बोली होने के कारण, तो मेव लोग हैं उनकी बोली होने के कारण इसका नाम क्या पड़ गया? मेवाती। इसका क्षेत्र है अलवर, भरतपुर, गुड़गांव आदि। और अहीरवाटी जो है मेवाती की उपबोली है। तो यहाँ आपके लिए प्रश्न हो गया कि आ, किसकी बोली है? तो मेवाती जो है वो अहीरवाटी की बोली है। ठीक है, तो ये आ गया आपका। चलिए अगला है मालवी। तो मालवी कहाँ की है? तो ये मालवा प्रदेश की बोली होने के कारण इसको मालवी कहा गया है। इसका क्षेत्र विशेष क्या है? तो ये दक्षिणी राजस्थान के बूंदी, झालावाड़, उत्तरी मध्य प्रदेश के मंदसौर, उज्जैन, इंदौर, रतलाम आदि क्षेत्रों में बोली जाती है। अगली बोली है जयपुरी। तो ये जयपुरी बोली जो है जयपुर क्षेत्र में वहाँ के बोली जाती है। जयपुरी बोली को इसके अन्य नाम पहले जान लें तो ढूंढाणी, दुढ़ाही, तो इनको इन नामों से भी जाना जाता है और इसका क्षेत्र है कोटा बूंदी और इसकी उपबोली है हड़ौती। जयपुरी की उपबोली क्या हो जाती है? हड़ौती, ठीक है। अगली बोली है कुमाऊनी, तो ये कुमाऊं क्षेत्र की बोली है जो कि अब कहाँ पर है? तो उत्तराखंड में है। कुमाऊं में बोली जाने के कारण इसका नाम जो है, कुमाऊं क्षेत्र में ये बोली बोली जाती है, इस कारण इसका नाम जो है कुमाऊनी पड़ गया। और इसका क्षेत्र विशेष की बात करें तो उत्तरकाशी, नैनीताल, हल्द्वानी, अल्मोड़ा, पिथौरागढ़ आदि में बोली जाती है और यह पहाड़ी उपभाषा वर्ग की बोली है। अगली बोली है गढ़वाली, तो यह भी क्या है? पहाड़ी की बोली है जो गढ़वाल क्षेत्र में बोली जाने के कारण इसको गढ़वाली कहा जाता है। इसके क्षेत्र विशेष की बात करें तो उत्तरकाशी, टेहरी, गढ़वाल, पौड़ी गढ़वाल, श्रीनगर जो गढ़वाल क्षेत्र में पड़ता है, बद्रीनाथ, दक्षिणी नैनीताल, देहरादून, मसूरी आदि। अगली बोली है नेपाली। नेपाली वस्तुतः एक भाषा है जो नेपाल में बोली जाती है, तो जो नेपाल क्षेत्र में बोली जाती है नेपाली विशेषता, किंतु इसे बोलने वाले लोग हिमाचल प्रदेश के शिमला, मंडी, चंबा, जौनसर, सिरमौर आदि। लेकिन ऐसा नहीं है कि केवल ये नेपाल क्षेत्र में बोली जाती है, इसको बोलने वाले लोग आपको यहाँ पे भी मिल जाएंगे, जैसे कि शिमला, मंडी, चंबा, जौनपुर और सिरमौर आदि। अब यहाँ तक था, आपने पढ़ लिया उपभाषाएं कौन सी है, बोलियां कौन सी है, इनका विस्तृत वर्णन, इनका क्षेत्र कौन सा है इनके। अब देखते हैं कि इन बोलियों के, ये जो आपने बोलियां देखी है, इनके अन्य नाम भी हैं जो कि परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो इन बोलियों के अन्य नाम क्या-क्या है जो कि महत्वपूर्ण होते हैं। तो हरियाणवी के अन्य नाम क्या है? तो बांगड़ू और देसवाली। खड़ी बोली, इसका अन्य नाम क्या है? कौरवी, हिंदुस्तानी या जनपदीय हिंदुस्तानी, सिर हिंदी, सिर हिं, सर हिंदी, वर्नाकुलर हिंदुस्तानी। तो खड़ी बोली को इन नामों से जाना जाता है। वहीं पे बात करें ब्रजभाषा की, तो इसको जाना जाता है अंतर्वेदी, माधुरी और नागभाषा नाम से। अगली जो बोली है वो है कन्नौजी, इसको कन्नौजिया या कन्नौजी भी बोलते हैं। अगली बोली है बुंदेली, जिसको बुंदेलखंडी भी कहते हैं। अगली बोली है अवधी, इसको कौशली, बैसवाड़ी, पूर्वी उत्तराखंडी आदि भी कहा जाता है। अगली बोली है बघेली, जिसको रिवाई या बघेलखंडी कहा जाता है। छत्तीसगढ़ी, इसको खलटाही, छत्तीसगढ़ी खलटाही, खोटी, लरिया आदि नामों से जाना जाता है। भोजपुरी, इसको पूर्वी या फिर भोजपुरिया कहा जाता है। मगही, इसको मागधी के नाम से जाना जाता है। वहीं पे मैथिली की बात करें तो इसको देसिल बयना, और तिरहुतिया आदि नामों से जाना जाता है। देसिल बैना किसने कहा है? तो विद्यापति के द्वारा कहा गया है। तो देसिल बैना और तिरहुतिया, मारवाड़ी, अगरवाला, जयपुरी, मध्य पूर्वी, राजस्थानी, ढूंढानी, झाड़साही, काई, तो इनको इन नामों से जाना जाता है। वहीं पे मालवी की बात करें तो इसको अवंती, दक्षिण पूर्वी राजस्थानी के नाम से जाना जाता है। डिंगल इसको भाट भाषा के नाम से जाना जाता है और पिंगल इसको नाग भाषा के नाम से जाना जाता है। तो ये देख सकते हैं कि सारे ही कितने महत्वपूर्ण चीज़ थे, क्योंकि अन्य नाम जो है वो परीक्षा में पूछे ही जाते हैं, तो इनको याद ज़रूर करिएगा। अब हिंदी की प्रमुख बोलियां और उसके नामकरणकर्ता कौन है? तो हिंदी की कुछ बोलियां हैं जिनको नामों से जो है नामकर्ताओं ने अलग अलग नाम दिए हैं। तो कौरवी ये नाम देने वाले हैं राहुल सांकृत्यायन, ब्रजबुली ईश्वरचंद्र गुप्त, राजस्थानी गिरसन, डिंगल बांकीदास, बिहारी गिरसन, भोजपुरी रेमंड, मैथिली कोलबुक। अब यहाँ पे बात करें कि हिंदी की प्रमुख बोलियों की विशिष्टताएं क्या क्या है, इनकी विशेषताएं क्या क्या है। जब आपने उन बोलियों को पढ़ ही लिया तो उनकी कुछ विशेषताएं भी है। तो देखिए, आकार बहुला, आकार बहुला कौन कौन सी बोलियां हैं? तो इसके अंतर्गत आपको खड़ी बोली, हरियाणी और दक्षिणी हिंदी देखने को मिलती है। ओकार बहुला, इसमें आपको ब्रजभाषा, बुंदेली, कन्नौजी, मारवाड़ी, मालवी, कुमाऊनी और गढ़वाली देखने को मिलती है। ट वर्ग बहुला, इसमें आपको मारवाड़ी, जयपुरी, मेवाती, मालवी देखने को मिलती है। वहीं पे उदासीन आकार बहुला, इसमें आपको अवधी और बघेली देखने को मिलती है। और ये सारा हो गया हमारा हिंदी भाषा की से संबंधित जो हमारा संपूर्ण टॉपिक था। तो आशा करती हूँ कि अब आप सभी को ये जो हिंदी की प्रमुख उपभाषा एवं बोलियों का जो टॉपिक था या इससे संबंधित जो महत्वपूर्ण जानकारी थी वो आपको प्राप्त हो गई होगी। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आपके आप जो प्यारे प्यारे कमेंट होते हैं उसका मुझे इंतज़ार भी रहता है। तो टॉपिक जो भी चाहिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी बता दीजिएगा ताकि मैं उस पर भी वीडियो बनाती रहूं और साथ साथ जो हमारा टॉपिक है वो भी यूं ही इस प्रकार से चलता रहे। तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।